नमस्कार किसान भाइयों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे हमें पावर स्टेरिंग ट्रैक्टर लेना चाहिए या मैन्युअल स्टेरिंग ट्रैक्टर लेना चाहिए। साथ में यह भी हम आपको बताएंगे कि इन दोनों में अंतर क्या है, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो किसान भाइयों, आपको सबसे पहले हम अंतर बता देते हैं। तो बात करें पहले नंबर अंतर की, तो किसान भाइयों मार्केट में आपको पावर स्टेरिंग ट्रैक्टर 10 से बीस हजार रुपए का महंगा देखने को मिलेगा मैनुअल स्टेरिंग के मुकाबले में। अब दूसरे पॉइंट की बात करें तो पावर स्टेरिंग ट्रैक्टर के स्टेरिंग को घुमाने के लिए आपको केवल इशारा करना पड़ता है, जबकि मैनुअल स्टेरिंग के स्टेरिंग को घुमाने के लिए आपको ताकत ज़्यादा लगाना पड़ता है पावर स्टेरिंग की अपेक्षा। अब बात करें तीसरे नंबर पॉइंट की, तो जाहिर सी बात है जब ट्रैक्टर की स्टेरिंग आपकी फ्री घूमेगी तो आपको थोड़ा आराम महसूस जरूर होगा, जबकि आपको मैनुअल स्टेरिंग में थोड़ा ताकत लगाना पड़ता है, लेकिन आपकी आदत इसमें भी बन जाती है तो कोई दिक्कत नहीं रहता, इसमें ज़्यादा अंतर नहीं है। चौथे पॉइंट की बात करें तो पावर स्टेरिंग ट्रैक्टर आपको थोड़ा खर्चीला देखने को मिल जाता है, जबकि मैनुअल स्टेरिंग में आपको ज़्यादा खर्चे नहीं करने पड़ते हैं। अगर बिगड़ता भी है तो ज़्यादा खर्चा नहीं करना पड़ता, जबकि पावर स्टेरिंग में अगर बिगड़ता है तो आपको ज़्यादा खर्चे देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे आपको बात करें पांचवें नंबर पॉइंट की, तो किसान भाइयों यह यूट्यूब पे कोई नहीं बताता, शायद आप भी विश्वास नहीं करेंगे इस बात को, लेकिन अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो इस पे मैं एक वीडियो बना दूंगा। Power steering tractor manual steering tractor से थोड़ा डीजल अधिक लेता है। अब बात करें हम छठवें नंबर पॉइंट की, तो किसान भाइयों पावर स्टेरिंग और मैनुअल स्टेरिंग से लगभग आप हर काम कर सकते हो, भले ही थोड़ी दिक्कत हो, लेकिन आप यहाँ मैनुअल स्टेरिंग से कंबाइन नहीं चला सकते, ट्रैक्टर माउंटिंग और पावर स्टेरिंग से ही केवल चला सकते हैं। यहाँ पर आपको एक अंतर देखने को बहुत बड़ा देखने को मिल जाता है। अब बात करें सातवें नंबर पॉइंट की, तो अगर आप ट्रैक्टर सड़क पे चलाते हैं तो आप पावर स्टेरिंग के ट्रैक्टर से अगर जरा सा भी कट मार देते हैं तो टाली पलटने की चांस रहती है, जबकि मैनुअल स्टेरिंग थोड़ा सा फ्री होता है, इसलिए उसमें टाली पलटने की चांस नहीं होती है। अब बात करें आठवें नंबर पॉइंट की, तो आपका ट्रैक्टर अगर पावर स्टेरिंग है तो कोई बच्चा घुमा देता है अगर ट्रैक्टर बंद है तो आपके ट्रैक्टर में नुकसान होने की चांस बहुत ज़्यादा रहती है, जबकि मैनुअल स्टेरिंग में बहुत कम चांस रहती है अगर बंद ट्रैक्टर में स्टेरिंग घुमा दिया जाए तो। अब बात करें नौवें नंबर पॉइंट की, तो आप अपने ट्रैक्टर में टायर्स की मॉडिफिकेशन नहीं करवा सकते, जैसे हरियाणा पंजाब के लोग करवाते हैं, लंबे टायर बड़े टायर वाले अगले टायर लगा देते हैं, तो पावर स्टेरिंग होने की वजह से ट्रैक्टर घूम जाता है, जबकि सादा स्टेरिंग होने की वजह से ट्रैक्टर नहीं घूमता जब टायर बड़ा होता है, इससे दिक्कत होती है। आप इससे मॉडिफिकेशन टायर की नहीं करवा सकते, करवा सकते हैं लेकिन बहुत दिक्कत होगी आपको घुमाने में।
अब बात करें दसवें नंबर पॉइंट की, तो आपको power steering tractor में टर्न पे घुमाट उमाट पे आप अगर घुमा देते हैं तो अपने आप वह सीधी नहीं होती, जबकि Manual Steering में वह अपने आप सीधी हो जाती है। अब हम आपको ग्यारहवें पॉइंट में बताएंगे आपको कौन सा tractor लेना चाहिए, power steering या Manual Steering. तो किसान भाइयों, अगर आप खेत की जुताई उताई करते हो, हैवी ड्यूटी लोड पे tractor को चलाते हो तो आपको power steering लेना चाहिए। लेकिन आप केवल टाली चलाते हो और लंबा टूर लेकर जाते हो तो आपको सादा स्टेयरिंग लेना चाहिए। मेरी एक बात और है किसान भाइयों, अगर किसान भाई आप भी पचपन क्या पचास ही एच पी धर लो, अगर आप पचास एच पी से ऊपर का tractor ले रहे हैं तो जरूर आप power steering ही लें, क्योंकि आने वाले समय में आप क्या करेंगे यह सोच लें और उसी के हिसाब से tractor लें। लेकिन ज़्यादातर तो यही करना चाहिए, अगर आप पचास एच पी से ऊपर का tractor ले रहे हैं तो आपको power steering में ही लेना चाहिए। किसान भाइयों, वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद। अगर हमसे कुछ छूट गया हो तो कमेंट में आप उसे ज़रूर बताएं।